हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका we r tech YouTube channel पर। आज के वीडियो में हम देखेंगे यदि आप ट्रेन का ट्रैवल करते हैं तो वहाँ पर आपको जब आप किसी सिटी में जाते हैं तो वहाँ पर आपको रुकने के लिए होटल की आवश्यकता होती है, रूम की आवश्यकता होती है। तो आज मैं बताऊंगा आपको कि इंडियन रेलवे की तरफ से जो retiring room दिए जाते हैं उसे किस तरीके से आप बुक कर सकते हैं। ऑनलाइन का तरीका भी बताऊँगा और ऑफलाइन का भी तरीका बताऊँगा। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर जो retiring room होते हैं या इंडियन रेलवे की तरफ से ही आपको स्टेशन पे उपलब्ध कराए जाते हैं। इनमें बहुत अच्छी सुविधा होती है या बहुत ही नीट क्लीन होते हैं। यहाँ पर आपको सारी सुविधाएं दी जाती है और इनका जो प्राइस होता है वह भी आपके होटल के रूम से काफ़ी सस्ता पड़ता है, लगभग आधे आधे के बराबर में पड़ता है और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी सुविधाएँ भी मिल जाती हैं। तो इसके, इस वीडियो में हम देखेंगे आप किस तरीके से अपना retiring room book करेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पर आ गया हूँ I R C T C tourism dot com की वेबसाइट पर। यहाँ पर देखेंगे आपको यहाँ पर ये सारी यहाँ पर डिटेल्स जो IRCTC के द्वारा जो क्या-क्या सर्विस दी जाती है वो यहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देखेंगे retiring room, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो देखिए यहाँ पर हमारा ये नया वेबसाइट खुल गई है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक कंडीशन होती है, आपकी जो टिकट होनी चाहिए वह एक तो आपकी कंफर्म टिकट होनी चाहिए यहाँ पर, तो आपकी कंफर्म टिकट के पीएनआर नंबर से ही आप इसे बुक कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको ऑनलाइन तरीका पहले बताऊंगा, उसके बाद आपको ऑफलाइन तरीका बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पर मैं पीएनआर नंबर डालूंगा और सर्च करूंगा। उससे पहले आप यहाँ पर अपना लॉगिन कर लेंगे। देखिए मैं यहाँ पर पीएनआर नंबर डाल देता हूँ और सर्च करूँगा तो देखिए मैं यहाँ पर मुझे लॉगिन करने के लिए बताया गया है। यहाँ पर आपकी IRCTC की जो सेम आईडी पासवर्ड है वही आप यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर लॉगिन किया है तो यहाँ पर देखिए मेरा पीएनआर नंबर शो करेगा और यहाँ पर देखिए आपका ट्रेन नंबर और आपका सोर्स स्टेशन, आप किस जगह से आ रहे हैं और आपकी डिपार्चर डेट टाइम और आपका डेस्टिनेशन एड्रेस और अराइवल डेट टाइम यहाँ पर पूरा शो करता है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ होती है, यहाँ पर retiring room रिक्वायर्ड एट, यहाँ पर आपको देखिए retiring room जो होता है आप या तो आपके सोर्स स्टेशन यानी जहाँ से आप चल रहे हैं वहाँ पर भी बुक कर सकते हैं और डेस्टिनेशन एड्रेस यानी जहाँ आप जा रहे हैं उस जगह भी आप अपना retiring room book कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर देखिए मथुरा से यहाँ पर देखिए उज्जैन जाऊँगा तो मैं यहाँ मथुरा से भी कर सकता हूँ सोर्स स्टेशन और ये उज्जैन से भी कर सकता हूँ। तो अभी मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा डेस्टिनेशन एड्रेस उज्जैन का। यहाँ पर देखिए मैंने उज्जैन सेलेक्ट कर दी। अब देखिए यहाँ पर मैंने उज्जैन किया है तो यहाँ पर देखिए बुकिंग डिटेल्स यहाँ पर है। यहाँ पर आपको चेक इन डिटेल और चेकआउट का यहाँ पर डेट पूरी डिटेल्स में डिटेल जो है वो भरनी पड़ेगी। यहाँ पर बेड टाइप और एसी स्टेटस और कोटा यहाँ पर दिखाता हूँ मैं। देखिए चेक इन डेट मैं यहाँ पर कर देता हूँ दस तारीख और चेकआउट आप यहाँ पर देखिए मैक्सिमम तीन घंटा और यहाँ पर मिनिमम तीन घंटा और मैक्सिमम अड़तालीस घंटा आप यहाँ पर रुक सकते हैं, इससे एक कम और इससे ज़्यादा का नहीं होता है। तो यहाँ पर एक तीन घंटे से अड़तालीस घंटे तक आप यहाँ पर अपना रह सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दस तारीख की है तो देखिए मैं बारह तक रुक सकता हूँ मैक्सिमम से मैक्सिमम, तो मैं बारह कर देता हूँ यहाँ पर।
अब देखिए बेड टाइप यहाँ पर जो है, यहाँ पर देखिए डॉर्मेट्री होता है और डबल होता है। डॉर्मेट्री ऐसा होता है आपका एक हॉल जैसा रहता है, वहाँ पर आपको ऐसे ही आठ से नौ बेड पड़े होते हैं। वहाँ पर आपको आपको अपना एक लॉकर दे दिया जाता है, वहाँ पर अपना आप सामान सेफ़ तरीके से रख सकते हैं। और यहाँ पर डॉर्मेट्री जो होता है वो थोड़ा सा कम रेट में पड़ता है। और जो डबल होता है यहाँ पर आपका एक सेपरेट रूम होता है, तो मैं यहाँ पर डबल कर दूँगा। यहाँ पर देखिए एसी स्टेटस में आपको यहाँ पर एसी करना है, नॉन एसी करना है। तो देखिए मैं यहाँ पर नॉन एसी करके दिखाता हूँ। अभी कोटा यहाँ पर देखिए जनरल कोटा करेंगे। और यहाँ पर आप ये डाउट आ रहा होगा कि आपकी स्लीपर क्लास है या एसी टू एसी कोई भी है, या आपकी यहाँ पर टू एस भी है, यानी कि जनरल टिकट भी है, तो वहाँ पर इन्हें इससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आपको को, कोई सी भी टिकट हो, आपका यहाँ पर पी एन आर नंबर से मतलब होता है। आपकी ticket AC sleeper two S कोई भी हो, सब पे आप अपना बुक कर सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर सारी डिटेल यहाँ पर कर दी है, चेक इन चेकआउट डेट और बेड टाइप एसी जनरल सब कुछ कर दिया। यहाँ पर मेरा नाम दिखेगा शॉर्ट में। अब यहाँ पर मैं चेक अवेलेबिलिटी करूँगा और यहाँ पर देखिए ओके कर दूँगा। अब देखिए यहाँ पर ये डिटेल खुल गई है, यहाँ पर फिर से मेरी जर्नी डिटेल खुल गई है और यहाँ पर मैं नीचे स्लाइड करूँगा तो देखिए यहाँ पर जो रिजर्वेशन डिटेल्स में यहाँ पर देखिए जो रूम नंबर यहाँ पर दिख रहे हैं दो चार पाँच, और यहाँ पर देखिए चेक इन चेकआउट की डेट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एसी स्टेटस, यहाँ पर नॉन एसी, यहाँ पर रूम टाइप ऑर्डिनरी है, बेड डबल बेड है, रूम नंबर यहाँ पर लिखे होते हैं। और यहाँ पर चेक इन चेकआउट का डेट यहाँ पर डेट रही और ये रहा आपका टाइम। और यहाँ पर देखिए रुपए देखिए तीन सौ तैंतीस रुपये में आपका यहाँ पर बुक होगा। और देखिए यहाँ पर आपको जो फर्स्ट यहाँ पर फ्लोर फर्स्ट फ्लोर है, non AC western toilet dining table, यहाँ पर सारी सुविधा आपको दी जाएगी। तो यहाँ पर जैसे मैं मान लेता हूँ मुझे ग्यारह तारीख को यहाँ पर चेक इन करना है, तो मैं यहाँ पर कर देता हूँ रूम नंबर टू और यहाँ पर कर देता हूँ ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए। इसे इस तरीके से मैंने कर दिया। यहाँ पर मुझे ग्यारह तारीख को यहाँ पर देखिए बीस यहाँ टाइमिंग है, ये चेक इन की और ये चेकआउट की सेम पूरे चौबीस घंटे मिलेंगे। अब यहाँ पर मैं प्रोसीड कर दूँगा। अब देखिए मैंने प्रोसीड कर दिया है, तो यहाँ पर नीचे स्लाइड करूँगा तो यहाँ पर मेरी जो मैंने डिटेल यहाँ पर कंफर्म की है वो शो करेगी। यहाँ पर मेरा जो दो लोग हैं तो यहाँ पर वो शो करेगा, एंड दोनों ऑर्डिनरी रूम टाइप है। अब देखिए यहाँ पर मैं नीचे स्लाइड करूँगा, यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल अपनी भरनी पड़ेगी। यहाँ पर आपका टाइटल मिस जो भी है मिस्टर मिसेज, यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा अपने आप ही। यदि आप दो लोग हैं तो आपका एक का किसी का फर्स्ट या जो भी है उसका नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी, सिटी का नाम अपना भरेंगे, आपका स्टेट किस स्टेट से आप जा रहे हैं, आपका कंप्लीट एड्रेस रहेगा, पिन कोड रहेगा। यहाँ पर आईडी कार्ड में आप देखिए Aadhaar card, credit card, bank passbook, student ID card, यहाँ पर सब आईडी कार्ड लगभग मान्य है, तो आप कोई सा भी लगा सकते हैं। और यहाँ पर आईडी कार्ड का नंबर डाल के आप यहाँ पर प्रोसीड कर देंगे। देखिए मैं ये सारी डिटेल भरने के बाद यहाँ पर फिर से इसी तरीके से वेरीफाई करने का आएगा। यहाँ पर देखिए आप टोटल देखेंगे वहाँ पर तीन सौ तैंतीस रुपये था चार्ज, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर सर्विस चार्ज इनका बीस रुपये लगेगा और जीएसटी तीन रुपये साठ पैसे लगेगा, तो टोटल तीन सौ सत्तावन रुपये हुआ है। यहाँ पर आप कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे।
और यहाँ पर जो मैंने भरा है सारा यहाँ पर दिखेगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी दिखेगी और यहाँ पर आप मेक पेमेंट कर देंगे तो यहाँ पर आपका सिंपली बुक हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको अपना retiring room बुक करना है ऑनलाइन। तो अब मैं बताऊंगा आपको ऑफलाइन किस तरीके से बुक करना है। ऑफलाइन बुक करने में भी कोई आपको यहाँ पर असुविधा नहीं होगी। यहाँ पर आप अपना जो स्टेशन है वहाँ पर आप जाएंगे और अपना पीएनआर नंबर, वहाँ पे एक रिसेप्शन होता है, आप देखेंगे वहाँ पर थोड़ा सा, तो वहाँ पर यहाँ पर ज़्यादातर तो फर्स्ट या लास्ट प्लेटफॉर्म पे ये retiring room रहते हैं। तो आप वहाँ पर जाएंगे, वहाँ पर एक रिसेप्शन होता है, वहाँ से आप पता कर लेंगे, रिसेप्शन में जाएंगे तो वहाँ पर वो आपका पीएनआर नंबर पता करेंगे, तो उन्हें आप पीएनआर नंबर अपना देंगे और पीएनआर नंबर जैसे ही आप उन्हें देंगे तो आपके पीएनआर नंबर से वो आपका जो डिटेल पूरी निकाल लेंगे और वहाँ पर वो आपको जिस टाइप का आप रूम चाहिए सेम वही रूम, इसी प्राइस भी यही रहता है, थोड़ा वेरी करता है ऊपर नीचे डे के हिसाब से। तो आप वहाँ पर इस प्राइस रेंज में आप उसे बुक कर सकते हैं बड़ी आराम से। और यहाँ पर बुक करने के बाद आप इसे वहाँ पर जो उन्हें कुछ आईडी भी देनी पड़ेगी, आपको अपनी आईडी दे देंगे वहाँ पर, और आईडी देने के बाद वो आपका रूम वहाँ पर स्टेशन से भी आप बुक कर सकते हैं। तो ये दोनों तरीके थे। तो इस तरीके से आप अपना retiring room बुक कर, बुक कर सकते हैं। यहाँ पर ये नॉर्मल होटल से काफ़ी सस्ता पड़ता है। तो इस तरीके से आप भी बुक कर दीजिएगा। यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, उसका हम जल्द से जल्द सोल्यूशन देंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना रहेगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।